नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है Bharat Jain. स्वागत करता हूं एक बार फिर से आप सब लोगों का हमारे इस YouTube channel Bharat Jain पर। और आज का ये वीडियो बहुत ही ज़बरदस्त होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो के अंदर मैं आपको ऐसे पांच हिडन कैमरास बताने वाला हूं जिसको आप परमानेंटली लगा सकते हो। मतलब चाहे आप आपके office पे लगाओ, आपके घर पे लगाओ, आप इसको लगाकर 24/7 आप अपने घर पर, अपने office पर नजर रख सकते हो, वो भी किसी को बताए बिना। दोस्तों एक डिस्क्लेमर यहां पर मैं आप लोगों को देना चाहता हूं कि ये जो भी स्पाई कैमरास, हिडन कैमरास में जो भी ट्रिक्स, ट्रिप्स या फिर कोई भी हार्डवेयर या फिर कोई भी गैजेट अगर मैं आपको बता रहा हूं तो इसका मतलब ये है कि मैं आपकी सुरक्षा चाहता हूं, ना कि आप उस डिवाइस का यूज़ करके किसी को हार्म करें। अगर आप ऐसा करते हुए पाए जाते हैं तो आपको काफ़ी अच्छी पनिशमेंट मिल सकती है गवर्नमेंट के थ्रू, आपको जेल हो सकती है, फाइनेंशियल आपको लॉस हो सकता है। सो इस चीज़ का खास करके आप ध्यान रखिएगा ताकि आप इस पचड़े में ना पड़े। सो दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं और इस वीडियो को शुरू करने से पहले एक और चीज़ कि हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि हमारे इस चैनल पर हम इसी तरह के काफ़ी सारी सिक्योरिटी वाली टिप्स एंड ट्रिक्स हम लोग लेकर आते रहते हैं। तो शुरू करते हैं आज की इस इंटरेस्टिंग वीडियो। तो दोस्तों ये जो आप देख रहे हैं वो है टोटल पांच ऐसे स्पाई और हिडन कैमरास जिसको आप आपके घर में या फिर office के अंदर लगा सकते हैं 24/7। अभी तक मैंने बहुत सारे वीडियोस ऐसे बनाए हैं जिसके अंदर आप वो जो कैमरा है कहीं लेकर जा सकते हैं, लेकिन उसका जो बैटरी बैकअप होता है वो कम होता है, मतलब कि आधा घंटा, 45 मिनट या फिर एक घंटा या फिर ज़्यादा से ज़्यादा दो से तीन घंटे, इससे ज़्यादा spy camera चलते नहीं है। लेकिन आज के इस वीडियो में हम ये जो पांच प्रोडक्ट बताने वाला हूँ इसको आप कंटिन्यूसली लगा सकते हो। तो दोस्तों इस कैटेगरी में सबसे पहला प्रोडक्ट है हमारे पास में ये mini HD camera. जी हाँ, ये mini HD camera जो आप देख रहे हैं यहाँ पर कुछ इस तरह का है। अब आप देख रहे हैं ये तो यार पूरा वायर है, सर्किट है, कैसे क्या है। दोस्तों एक्चुअली इस कैमरा को आप कहीं पर भी आपकी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग प्लान कर सकते हैं। मतलब कि इस कैमरा को आप कोई टेडी बियर के अंदर हिडन कर सकते हैं, क्योंकि कैमरा है यहाँ पर, ये जो देख रहे हो ना पिन हॉल कैमरा है, मतलब एक बहुत ही छोटा सा बारीक सा हॉल ही आपको वहां पर रखना है। बाकी ये जो पूरी की पूरी जो यूनिट है वो उसके अंदर एंटर कर जाती है। अब इसके दो फायदे हैं। इस कैमरा के साथ में एक बैटरी आती है जो अगर पावर चला जाए तो आराम से एक घंटे से दो घंटे का बैटरी बैकअप आपको दे देगी। अगर आप ये चाहते हैं कंटिन्यूसली चले तो आप इस तरह का एक केबल बाय कर सकते हैं, सिर्फ इसको यहाँ पर लगा देना है कुछ इस तरह से, ये यहाँ पर कुछ इस तरह से लग जाएगा। और इसके बाद में ये जो केबल है इसके ऊपर आपको एक ले लेना है एडेप्टर, कुछ इस तरह का एडेप्टर आएगा, इसको लगा दो और आपको जिस तरह की प्लानिंग करनी है वो कर लो। तो दोस्तों जैसे ही आप इसको ऑन करोगे तो इसके अंदर ए वाई एस नाम का एक वाईफाई आपको दिखाई देगा, यानी कि आपको वाईफाई पे जाके देखना है ए वाई ए आ रहा है। तो इसकी जो एप्लीकेशन है वो है होम आई, यानी कि आपको आपके एप्पल स्टोर के ऊपर या फिर आपके एंड्रॉइड के प्ले स्टोर पर आपको यहाँ पर होम आई नाम की जो एप्लीकेशन है वो देखने के लिए मिल जाएगी। उसको आपको इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद में इसको ऐड करना है। ऑलरेडी मैंने इसके ऊपर वीडियोस बनाए हैं, आप यहाँ पर आई बटन में जाके देख सकते हैं। बहुत ही इजी प्रोसेस है, ये जो कैमरा है वो ऐड हो जाता है। अब लोकल वाईफाई में तो आप इसको इजीली ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसको आप इंटरनेट से भी कनेक्ट कर सकते हैं। मतलब कि अगर आपके घर में वाईफाई है, इंटरनेट अवेलेबल है, तो आप इस कैमरा को डायरेक्टली राउटर के साथ में कॉन्फ़िगर कर लेंगे और इसके बाद में सीधा ही आपके मोबाइल में, आप दुनिया के कोई भी कोने में हो, अगर आपके मोबाइल का इंटरनेट चल रहा है और घर का इंटरनेट चल रहा है तो आप इस कैमरा को एक्सेस कर सकते हैं। बहुत ही ज़बरदस्त है। इसके अंदर आप दो मेमोरी कार्ड लगा सकते हैं, थर्टी टू जीबी का लगाओ या फिर सिक्सटी फोर जीबी का लगाओ। अच्छी क्वालिटी का, अच्छी ब्रांड का अगर आप यहाँ पर मेमोरी कार्ड लगाते हैं, मैं सजेस्ट करूंगा आपको यहाँ पर सीपी प्लस का आता है, डब्ल्यू डी का आता है, जो सर्विलेंस पर्पज वाले मेमोरी कार्ड है वो आप यहाँ पर लगा सकते हैं। अगर थर्टी टू जीबी का मेमोरी कार्ड लगाते हैं तो इसके अंदर आपको करीबन तीन दिन के आसपास की रिकॉर्डिंग देखने के लिए मिलती है। अगर सिक्सटी फोर जीबी का मेमोरी कार्ड लगाते हैं तो इसके अंदर आपको करीबन सिक्स टू सेवन डेज की रिकॉर्डिंग कंटिन्यूस वाली देखने को मिलेगी। अगर आप यहाँ पर मोशन में सेट कर देते हैं तो वो रिकॉर्डिंग के जो डेज है वो यहाँ पर बढ़ जाएंगे। अब यहाँ पर आप जो रिजल्ट देख रहे हैं, जो मोबाइल की स्क्रीन के ऊपर ये पूरी डिस्प्ले पे आपको जो रिजल्ट दिखाई दे रहा है दोस्तों, वो हमारे इसी मिनी एचडी कैमरे का रिजल्ट है। रिजल्ट काफी बढ़िया है। ये तो नहीं बोलूंगा कि एकदम प्रीमियम क्लास का जो हमारे cctv cameras, IP cctv camera देते हैं वैसा रिजल्ट है, लेकिन अगर आप आपके घर में या office पर किसी की निगरानी चाहते हैं कि वहां पर कौन आया है, फेस रिकॉग्निशन इजीली पॉसिबल है, एंगल इसका वाइड मिलता है आपको, तो आप यहां पर अच्छे से कर सकते हैं। एक चीज याद रखिएगा, ये जो कैमरा है वो नाइट विजन नहीं आता है। मतलब कि अगर आपको नाइट के अंदर देखना है, बिल्कुल अंधेरा हो, लाइटें वाइटें सब बंद हो, तो आप इस कैमरा को नहीं दे पाएंगे, पूरा अंधेरा दिखाई देगा। लेकिन अगर थोड़ी बहुत भी लाइट अगर उस रूम के अंदर अवेलेबल है तो आप इस कैमरा के अंदर रिजल्ट्स देख सकते हैं। ऑडियो की क्वालिटी की अगर मैं यहाँ पर बात करूं तो बहुत अच्छा ऑडियो क्वालिटी नहीं मिलने वाला है आपको।
mini HD कैमरे का ऑडियो है ये।
वीडियो के लिए कैमरा सूटेबल है। दोस्तों अगर इस कैमरा की प्राइस की बात करूं तो ये मार्केट में आपको चार हज़ार पाँच सौ रुपए के आसपास देखने के लिए मिल जाएगा, जो अच्छी क्वालिटी का होगा, क्योंकि इसी तरह के देखने वाले बहुत सारे प्रोडक्ट मार्केट में अवेलेबल है जिसकी प्राइस शायद कम हो सकती है। सो आप, अ, डिस्क्रिप्शन के अंदर मैं आपको लिंक दे दूंगा, अगर आप बाय करना चाहते हैं तो आप वहां से बाय कर सकते हैं। दोस्तों नंबर टू पर आपके पास में यहां पर मिलता है ये स्विच वाला कैमरा। जी हाँ, ये बोर्ड है, ये आपका एज अ बोर्ड तो काम करता ही है। ये कुछ आपको इस तरह से आएगा।
और यहाँ पर मिलेगा आपको कैमरा। ये आप जो देख रहे हैं यहाँ पर इस ग्रिल के अंदर एक छोटा सा कैमरा है। अब ये जो कैमरा है वो भी आपका इसी तरह से काम करेगा जैसे मैंने आपको पहले बताया था। अगर इसको भी वाईफाई पे सर्च करेंगे टीयूटी आएगा। अगर मैं इसकी एप्लीकेशन के बाद में बारे में बात करूं तो लुक कैम प्रो नाम की एप्लीकेशन आपको यहां पर देखने के लिए मिलती है। आपको इसको इंस्टॉल करना है, टीयूटी को वायरलेस से आपको कनेक्ट करना है, बहुत ही ईजिली कनेक्ट हो जाएगा। कनेक्ट होने के बाद में आपको इसके अंदर दो वेरिएंट देखने के लिए मिलेंगे, एक मिलेगा थर्टी टू जीबी का, दूसरा मिलेगा सिक्सटी फोर जीबी का। अब यहाँ पर जो रिजल्ट देख रहे हैं, मैं इसको अभी ऑन करता हूँ और ऑन करने के बाद में यहाँ पर जो आप रिजल्ट देख पा रहे हैं वो इसी स्विच बोर्ड के कैमरा के थ्रू लिया गया रिजल्ट है। रिजल्ट जो पहले वाला कैमरा था सेम उसी की तरह है, इसमें कोई भी आगे पीछे नहीं है कि उसमें कुछ अलग है। मोस्ट ऑफली सभी सेम फीचर ही आपको देखने के लिए मिलेंगे, इसमें भी आपको नाइट विजन देखने के लिए नहीं मिलने वाला है। दोस्तों इस स्विच वाले कैमरा के अंदर अगर आप यहाँ पर नॉर्मली अगर कोई भी प्लग लगाते हो वो भी आपका जैसे रेगुलर जो चीज़ें वर्क करती है वैसे ही वर्क करने वाली है। इसको भी आप ऑनलाइन देख सकते हैं। अगर आप इस कैमरा को अगर बाय करना चाहते हैं तो आप बाय कर सकते हैं, डिस्क्रिप्शन में लिंक दे रहा हूं। थर्टी टू जीबी का जो वेरिएंट है वो आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगा पांच हजार रुपए में, और सिक्सटी फोर जीबी का जो वेरिएंट है वो आपको यहां पर देखने के लिए मिलेगा पांच हजार पांच सौ रुपए में। दोस्तों नंबर थ्री के ऊपर है हमारे पास में ये होल्डर वाला कैमरा, और इस कैमरा के ऊपर मैंने ऑलरेडी अपना डिटेल वीडियो बनाया है जो आप यहां पर आई बटन में दे रहा हूं, जाकर देख सकते हैं। काफी अच्छे व्यूज आए थे और काफी अच्छा ये मुझे कैमरा लगा। ये भी आपका होल्डर की तरह वाला कैमरा है, होल्डर की जगह पे आप इसको लगा दो। अगर मैं इसके अंदर कैमरे के बारे में बात करूं तो यहां पर आपको एक छोटा सा कैमरा दिखाई देता है। इस कैमरे को भी आप यहां पर ऑनलाइन कनेक्ट कर सकते हैं, मतलब लोकल में भी देख सकते हैं, एज वेल एज आप इसको ऑनलाइन कनेक्ट कर सकते हैं। मेमोरी कार्ड इसके अंदर सिक्सटी फोर जीबी तक का लगा सकते हैं, साथ में यहां पर कंपनी मेमोरी कार्ड नहीं देती है। और अगर मैं इस कैमरा के बारे में जो रिजल्ट के बारे में बात करूं तो अभी आप यहां पर जो रिजल्ट देख पा रहे हैं वो इसी कैमरे से लिया गया है। ये कैमरा भी डे विजन है, नाइट विजन इसके अंदर भी अवेलेबल नहीं है, तो आप इस कैमरे को यूज कर सकते हैं परमानेंटली 24/7 ये कैमरा आपके लिए यहाँ पर वर्क करने वाला है। दोस्तों इसके अंदर जो वाईफाई सर्च होता है वो टीयूटी के नाम से होता है, जैसा कि आप यहाँ पर डिस्प्ले पर देख पा रहे हैं। अगर मैं यहाँ पर एप्लीकेशन के बारे में बात करूं तो लुक कैम प्रो वाली जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर इसमें सुटेबल होती है। फिर भी अगर एप्लीकेशन में कुछ प्लस माइनस होता है तो आप यहाँ पर जो जहाँ से भी बाय करते हैं उनसे कॉल करके एक बात समझ सकते हैं अगर कोई भी चीज़ समझ में ना आई हो। अगर मैं इस कैमरा के बारे में प्राइस के बारे में बात करूँ तो ये मार्केट में आपको करीबन 4800 के आसपास देखने के लिए मिल जाएगा। अगर बाय करना चाहते हैं लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर दे रहा हूं, वहां से जाके आप इसको बाय कर सकते हैं। दोस्तों नंबर चार पर आता है हमारे पास में बहुत ही जबरदस्त और यूनिक कैमरा जो मैंने आज तक अनबॉक्स नहीं किया था। जी हाँ, वो है हमारे पास में ये ब्लैक कोड का एक राउटर। जी हाँ, ये एज अ राउटर का भी काम करता है, as well as spy camera का भी काम करता है। अब इसके अंदर सबसे बड़ी खूबसूरती ये है कि आपको कोई एक्स्ट्रा इंटरनेट की जरूरत नहीं पड़ने वाली है, क्योंकि ये जो राउटर है इटसेल्फ यहाँ पर आप एक सिम कार्ड लगा सकते हो। जैसे कि यहाँ पे देख रहे हो, सिम कार्ड के पास में एक आपको रीसेट का बटन देखने के लिए मिलता है। जैसे ही आप इसके अंदर कोई भी कंपनी का सिम कार्ड डालोगे, चाहे वो आपका जियो का हो, एयरटेल का हो, आइडिया का हो, वोडाफोन का हो, उसका जो इंटरनेट होगा वो आप एक्सेस कर सकते हैं। इसके अलावा दोस्तों यहाँ का जो कैमरा मैं बताऊं यहाँ पर, तो ये कैमरा जो सी है, यहाँ पर आपको ये कैमरा देखने के लिए मिलेगा। अगर इसके अंदर आप जैसे ही इसको ऑन करेंगे, मतलब इसके साथ में एडेप्टर आएगा, एडेप्टर के साथ में कनेक्ट करेंगे और इसको ऑन करेंगे तो आपको दो वाईफाई सर्च होंगे। एक वाईफाई सर्च होगा जो होगा आपका एम यू वी के नाम से, और जो दूसरा वाईफाई सर्च होगा वो होगा आपका बी एल सी समथिंग कुछ आएगा, जो कि ब्लैक कोड को रिप्रेजेंट करता है, वो होगा इसका वाईफाई का, राइट, यानी कि आप अगर इंटरनेट एक्सेस करना चाहते हैं। और जो एम यू वी के नाम से जो सर्च होके आ रहा है वो होगा इसका कैमरे का। दोनों को आप कनेक्ट करिए सेपरेटली, मतलब एम वी वी को कनेक्ट करके कॉन्फ़िगर कर लीजिए। बहुत इजी प्रोसेस है, जैसा आपने दूसरे में किया था वैसे ही करना है। और इसकी जो एप्लीकेशन है वो है वी थ्री एट जीरो प्रो, इसके अंदर ये आराम से इजीली ऐड हो जाता है। अभी आप यहाँ पर जो रिजल्ट देख रहे हैं वो इसी का रिजल्ट देख रहे हैं, काफ़ी अच्छा रिजल्ट आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलता है। लेकिन एक चीज़ और यहाँ पर आपको थोड़ी सी अजीब सी लग सकती है, जो इसके अंदर आउटर एक सर्कल है वहाँ पर आपको थोड़ा सा धुंधलापन देखने के लिए मिल सकता है, क्योंकि इसके अंदर जो कैमरा है वो थोड़ा डीप में लगाया गया है। इस वजह से ये जो प्लास्टिक है उस प्लास्टिक का थोड़ा सा आउटर आपको यहाँ पर देखने के लिए मिलेगा। बाकी अगर ओवरऑल ऐसे देखा जाए कि जहां पर इंटरनेट कनेक्टिविटी भी नहीं है वहां के लिए तो ये कैमरा माइंड ब्लोइंग है। अगर दोस्तों इसके प्राइस के बारे में बात की जाए तो 5500 के अंदर आपको थर्टी टू जीबी का वेरिएंट देखने के लिए मिलेगा और 6000 के अंदर अप्रॉक्सीमेट आपको सिक्सटी फोर जीबी का वेरिएंट यहाँ पर देखने के लिए मिलने वाला है। इसके अंदर यहाँ पर पीछे रीसेट करने की स्विच दी हुई है, सब कुछ बाहर से, बस प्लग एंड प्ले करना है और आपका कैमरा वर्क करना शुरू कर देगा। दोस्तों पांचवें नंबर पर हम सबसे बड़ी चीज लेकर आ रहे हैं, जी हाँ, वो है हमारे पास में ये वॉल क्लॉक। जी हाँ, ये है अजंता की एक वॉल क्लॉक, लेकिन ये अजंता ने नहीं बनाई है। वॉल क्लॉक अजंता की है, लेकिन इसके अंदर एक कस्टमाइज कैमरा लगाया गया है जो किसी को पता नहीं चलता है। अगर आपने मेरा वीडियो नहीं देखा हो तो ये वाला वीडियो देख, देख सकते हैं, काफी पॉपुलर वीडियो है वो भी। और इसके अंदर जो आपको कैमरा देखने के लिए मिलेगा वो है ये अजंता का जो सेकंड वाला ए है, उसके अंदर आपको कैमरा देखने के लिए मिलेगा। अगर मैं इसके रिजल्ट के बारे में बात करूं तो ये देख पा रहे हैं यहाँ पर, इसका भी रिजल्ट बहुत ही ज़बरदस्त है। आप इसको कहीं पर भी ऊपर की साइड में माउंट कर सकते हैं, प्लग कर दिया, ऑन कर दिया और ये कैमरा जो है वो आपको वर्क करना शुरू कर देगा। सेम एज इट इज ये कैमरा भी वाईफाई से चलता है, एज वेल एज अगर आपके घर में इंटरनेट कनेक्शन हो तो इंटरनेट से इसको कनेक्ट कर सकते हैं। ए वाई एस नाम का यहाँ पर वाईफाई आपको सर्च होकर देखने के लिए मिलेगा, वो इससे आप कनेक्ट करोगे। इसके बाद में होम आई वाली जो एप्लीकेशन है, मैंने ऑलरेडी जो हमारे फर्स्ट वाले कैमरा के अंदर बताई थी वही एप्लीकेशन के अंदर ये वाला कैमरा भी ऐड हो जाता है। इसके बाद में आप वर्ल्ड में कहीं से भी इसको एक्सेस कर सकते हो। ऑडियो के बारे में बात करूं तो ये जितने भी मैंने अभी तक पांच कैमरास बताए, किसी में भी ऑडियो बहुत पावरफुल नहीं है, मतलब ऐसा नहीं है कि बहुत अच्छी रिजल्ट आपको वॉइस का मिलता है। वीडियो के लिए जो पांचों कैमरा है वो आप कभी भी कहीं पे भी किसी भी चीज़ के लिए प्रीफर कर सकते हैं। अगर मैं इस वॉल क्लॉक के बारे में बात करूं तो मार्केट में दोस्तों ये 9500 के अंदर थर्टी टू जीबी का वेरिएंट देखने के लिए मिलेगा और अप्रॉक्सीमेट टेन थाउजेंड के अंदर सिक्सटी फोर जीबी का वेरिएंट देखने के लिए मिलेगा। जो ये पांचों कैमराज हैं वो आप आपके पर्सनल यूज के लिए, किसी को डायग्नोस या फिर किसी को रिकॉग्नाइज करने के लिए, कोई आपके साथ में कुछ गलत कर रहा है, फ्रॉड कर रहा है, उसको पकड़ने के लिए यूज कर सकते हैं। cctv का जो एविडेंस है वो आज तक का सबसे बेस्ट एविडेंस माना गया है और सुप्रीम कोर्ट, हाई कोर्ट, सभी कोर्ट इस, इस चीज़ को वैलिड करती हैं। सो दोस्तों मुझे लगता है कि आज का ये जो इन्फॉर्मेटिव वीडियो है, परमानेंट कैमरा के बारे में जो मैंने इन्फॉर्मेशन दी है, ये जो पांच कैमरास बताए हैं वो आप लोगों को काफ़ी पसंद आए होंगे। अगर वीडियो पसंद आया होगा तो वीडियो को करना है लाइक, चैनल को करना है सब्सक्राइब। बाय करना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन के अंदर लिंक दे रहा हूं, वहां पर जाकर आप बाय कर सकते हैं। इसी तरह के इंफॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए और आप लोगों का प्यार इसी तरह से मेरे साथ में बनाए रखने के लिए आप लोगों का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।